हमारे आस पड़ोसी हमारे अपने हैं, सब लोग अपने हैं। हमें अपने लोगों के लिए प्रार्थना करने की जरूरत है। आज प्रभु चाहता आप उस व्यक्ति के लिए प्रार्थना करें, प्रभु चाहता आपके द्वारा उस परिवार को मुक्ति दिलाए, प्रभु चाहता आज उस व्यक्ति को प्रभु मुक्ति दे, चंगाई दे, आशीष दे। प्रभु किसी ना किसी व्यक्ति के द्वारा कार्य करता है। मेरे प्यारे भाई और बहनों, योना नबी के द्वारा निनवे को बचाया, मूसा नबी के द्वारा हम देखते हैं मिस्र से इजरायलियों को बचाया। कितने कार्य किए प्रभु ने। हम हर एक नबियों के बारे में बाइबल खोलकर हमें पढ़ने की जरूरत है। प्रभु किसी ना किसी व्यक्ति के द्वारा कार्य करता है। मेरे प्यारे भाई और बहनों, आज हम सबको वचन खोलने की जरूरत है, वचन पढ़ने की जरूरत है, वचन को भेजने की जरूरत है। आज ये सिर्फ कलीसिया की या उस व्यक्ति की, उस पर्सन की प्रॉब्लम नहीं है, आज ये हम सब की प्रॉब्लम है, क्योंकि हम सब एक अंग है, एक परिवार है और हम सब उस परिवार के सदस्य हैं। तो हमारा कर्तव्य बनता है कि हम भी मां मरियम की तरह विश्वास के साथ प्रभु से प्रार्थना करें। और जो प्रार्थना में आप मांगते हैं, मत्ती 21:22 कहता है, जो कुछ तुम विश्वास के साथ प्रार्थना में मांगोगे वह तुम्हें मिल जाएगा। ये वचन तुरंत जाकर हर परेशानी, हर परिस्थिति को इसी वक्त पूरा करेगा। जो हम प्रार्थना मांग रहे हैं वह इसी वक्त ये वचन जाकर पूरा हो जाए, क्योंकि हम विश्वास के साथ प्रार्थना कर रहे हैं। मां मरियम पूरे विश्वास के साथ प्रभु के पास में जाती है और प्रभु वहां पर अपनी महिमा प्रकट करता है। आज हम भी उस परेशानी को, उस निवेदन को लेकर समस्त संसार के लिए हमें हाथ फैलाने की जरूरत है। प्रभु के सामने दया याचना करने की जरूरत है, प्रार्थना करने की जरूरत है। कलीसिया के लिए, अपने भाइयों के लिए, अपने देश के लिए, अधिकारियों के लिए, नेताओं के लिए हमें प्रार्थना करने की जरूरत है मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, क्योंकि वे नहीं जान रहे कि वे क्या कर रहे हैं। प्रभु उन्हें क्षमा करे, उन पर दया करे, उन पर करुणा करे, उनका मन परिवर्तन हो और हमारे देश में अमन शांति स्थापित हो जाए, क्योंकि हमारा ईश्वर शांति का ईश्वर है, Shanti Ka Raja है, मुक्तिदाता है, वह असंभव को संभव करने वाला ईश्वर है। आज हमें अपने स्रोत से जुड़ना है, अपने जीवनदाता से जुड़ना है। हमें अपने जीवनदाता, अपने मुक्तिदाता, अपने स्रोत के पास में जाना, जहां से हमें जीवन मिलता है, जिसने हमें बनाया, हमें उस परम पिता के पास में, उस दयालु, उस कृपा के पास में जाना है। जब हम उस ईश्वर के पास में जाएंगे बड़ी भक्ति श्रद्धा के साथ में, ईश्वर हमारी मनोरथ पूरी करेगा। और मेरा विश्वास है आने वाले समय में प्रभु की शांति हमारे देश में स्थापित हो चुकी है। आमीन।